आज सहारनपुर में बीजेपी के बूथ अध्यक्षों की पाठशाला, अमित शाह देंगे जीत का मंत्र, सीएम योगी भरेंगे हुंकार। आज सहारनपुर में शाकंभरी देवी यूनिवर्सिटी का शिलान्यास करेंगे गृहमंत्री अमित शाह, जनसभा को संबोधित करेंगे। कार्यक्रम स्थल पर अमित शाह और सीएम योगी करीब 1 बजे पहुंचेंगे। यूनिवर्सिटी के शिलान्यास के बाद चुनावी रैली को संबोधित करेंगे अमित शाह। सहारनपुर में सुरक्षा को देखते हुए चप्पे चप्पे पर पुख्ता इंतजाम, 8 कंपनी पीएसी के साथ हजारों सुरक्षाकर्मी को ड्यूटी पर लगाया गया। बीजेपी की यात्राओं का रूट तय हुआ। सहारनपुर, वाराणसी, अयोध्या, झांसी, मथुरा, बलिया से निकलेंगी यात्राएं। बड़े नेता यात्रा का शुभारंभ करेंगे। मुरादाबाद में प्रियंका गांधी की प्रतिज्ञा रैली, जनसभा को संबोधित करेंगे प्रियंका गांधी। कुछ नई प्रतिज्ञाओं की घोषणा भी संभव। 15 दिसंबर के बाद बीजेपी 6 यात्राएं निकालेगी। लखनऊ में पीएम मोदी की जनसभा के बाद यात्रा का समापन होगा। यात्राओं में बड़े बड़े चेहरे शामिल होंगे। बागपत में मुस्लिम पंचायत में बीजेपी को समर्थन, समुदाय ने कहा फिर बनेगी योगी की ही सरकार। ललितपुर में जनसभा के बाद akhilesh yadav का बानपुर थाना क्षेत्र में कार्यक्रम, महाराज खेत सिंह की मूर्ति का अनावरण करेंगे। छोटे दलों से एसपी गठबंधन पर यूपी कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा, जब कांग्रेस और बीएसपी के साथ मिलकर कुछ नहीं कर पाए अखिलेश तो अब क्या कर लेंगे। कांग्रेस पर सिद्धार्थनाथ सिंह का तंज, कहा पहले कांग्रेस देख ले कि प्रियंका के यूपी में प्रचार से कितना असर पड़ने वाला है। एसपी के पूर्व सांसद रिजवान जहीर का विवादित बयान, कहा सीएम योगी पर की अभद्र टिप्पणी, ओवैसी को भी हैदराबाद तक खदेड़ने को कहा। एसपी सांसद शफीकुर रहमान के विवादित बोल, कहा जबरन बनाया जा रहा राम मंदिर कानून के खिलाफ है निर्माण। सरकार में राज्य मंत्री रघुराज सिंह ने कहा अयोध्या काशी के बाद मथुरा हमारे एजेंडे में, देश में जहां भी हमारे भगवानों पर कब्जा हम जबरन ले लेंगे। राज्य मंत्री रघुराज सिंह ने कहा भारत में सब कन्वर्टेड मुसलमान, ये तो सब हमारे ही भाई हैं, असली मुसलमान तो अरब में है। मथुरा में कृष्ण मंदिर पर अश्विनी चौबे का बड़ा बयान, भगवान के दिव्य मंदिर की ओर बढ़ रहा है मथुरा। केशव मौर्य के बयान पर बोले मोहसिन रजा, बयान से विपक्ष बेचैन क्यों, आस्था का भी विकास कर रही है बीजेपी। बीजेपी विधायक सुरेंद्र सिंह का अखिलेश और राकेश टिकैत पर तंज, कहा सीएम योगी के पास ईमान, अखिलेश और टिकैत बेईमान।
कृषि निदेशालय में प्रधानमंत्री फसल बीमा सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन। कार्यक्रम में कृषि राज्य मंत्री लाखन सिंह राजपूत शामिल हुए। अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राम बाबू हरित आज कासगंज के दौरे पर। कासगंज के निरीक्षण भवन में उन्होंने अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। राजा महेंद्र प्रताप सिंह जयंती कार्यक्रम में पहुंचे बीजेपी उपाध्यक्ष बेबी रानी मौर्य ने कहा, 2022 में बीजेपी 300 से ज्यादा सीटें जीत रही, कोई भी पार्टी हमारी टक्कर में नहीं। चंदौली के बाबा कीनाराम मठ रामगढ़ में मुख्यमंत्री yogi adityanath का 5 दिसंबर को दौरा प्रस्तावित। सीएम के दौरे को लेकर डीएमएसपी ने मठ का जायजा लिया। आजम खान पर दिए गए अखिलेश के बयान को लेकर बरेली मेयर उमेश गौतम ने निशाना साधते हुए कहा, आजम पर जितने मुकदमे दर्ज हैं सभी सही हैं, बीजेपी न्यायपालिका पर पूरा विश्वास करती है। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर जिला प्रशासन अलर्ट मोड पर। डीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर चिंता जाहिर की और लोगों ने कोविड नियमों के पालन की अपील की। संगम नगरी में 12 दिवसीय राष्ट्रीय शिल्प मेले का शुभारंभ। शिल्प मेले का शुभारंभ कमिश्नर संजय गोयल ने किया। कोविड नियमों को देखते हुए मेले का आयोजन किया गया। सपा अध्यक्ष akhilesh yadav का मिशन बुंदेलखंड जारी। बांदा में निकाली विजय रथ यात्रा, जनसभा को संबोधित किया। कहा, 2022 में बीजेपी का सफाया तय। केंद्रीय राज्य मंत्री अजय मिश्रा को बर्खास्त करने की मांग को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विधानसभा घेराव का प्रयास किया। पुलिस ने कार्यकर्ताओं को बैरिकेडिंग लगाकर रोका। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर गंभीर आरोप लगे। पीएम की तारीफ पर डिग्री वापस मांगने का आरोप। पीएचडी स्कॉलर ने प्रबंधन पर गंभीर आरोप लगाए। पीड़ित छात्र ने हाईकोर्ट से न्याय की गुहार लगाई। मथुरा में जिला प्रशासन की बड़ी लापरवाही। कोरोना पॉजिटिव आने के बाद 3 विदेशी श्रद्धालुओं ने छोड़ा भारत। कोरोना के नए वेरिएंट से प्रभावित देशों में रहते हैं तीनों। यूपी में परीक्षा माफिया की संपत्ति पर चला योगी सरकार का बुलडोजर। पेपर लीक मामले में आरोपी शिक्षा माफिया महेंद्र कुशवाहा की संपत्ति कुर्क। दिसंबर में होगी यूपी टीईटी की परीक्षा। दोबारा एग्जाम के लिए अभ्यर्थियों को नहीं देना होगा कोई शुल्क। बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने जानकारी दी। UP TET paper leak मामले में बड़ी कार्रवाई। परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय उपाध्याय गिरफ्तार। अब तक हो चुकी है 35 गिरफ्तारी। सीबीआई टीम ने मुरादाबाद से रिश्वतखोरी के मामले में प्रथम यूपी ग्रामीण बैंक के मैनेजर और एक अन्य व्यक्ति को गिरफ्तार किया। कोरोना संक्रमण बढ़ने की आशंका के चलते कोरोना की रोकथाम को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। अल्मोड़ा में स्वास्थ्य विभाग ने फ्रंटलाइन वर्कर्स की रैपिड टेस्ट शुरू किए। मैनपुरी की करहल पुलिस, स्वाट और सर्विलांस टीम ने हत्या के मामले में फरार चल रहे 25,000 के नामी अभियुक्त परमानंद को गिरफ्तार कर लिया। मुजफ्फरनगर में NH 58 स्थित गुप्ता रिजॉर्ट के सामने ग्रामीणों ने युवक की मौत पर हंगामा काटा। मुआवजे की मांग को लेकर शव रखकर धरने पर बैठे ग्रामीण। गोरखपुर के गेड़ा इलाके में मानसिक विक्षिप्त युवक ने कमरे में गैस खोलकर आग लगा दी। आग में झुलसकर उसके 2 बच्चों और उसकी मौत हो गई।
सोनभद्र में वाराणसी शक्तिनगर मार्ग पर बघा नाला के पास मैजिक और कार में टक्कर हो गई। हादसे में 3 लोग घायल, सभी को हॉस्पिटल में एडमिट कराया। अमेठी में तेज रफ्तार 2 बाइकों की टक्कर में एक युवक की मौत, 3 लोग गंभीर रूप से घायल, घायलों को भेजा गया हॉस्पिटल। चंदौली में डिजिटल गिरोह का पर्दाफाश, ऑनलाइन ऐप के जरिए करते थे ठगी, पुलिस ने 6 आरोपी गिरफ्तार किए। बागपत में टीले पर मिले पृथ्वीराज चौहान और राजा अनंगपाल तोमर के काल के सिक्के उत्खनन कराने की मांग। मथुरा में एक यूनिवर्सिटी के एचओडी पर 18 साल के छात्र के साथ कुकर्म करने का आरोप लगा है। छात्र की शिकायत के बाद आरोपी प्रोफेसर को पुलिस ने गिरफ्तार किया। प्रयागराज में नगर निगम के ठेकेदार की दोस्तों ने गोली मारकर हत्या कर दी, पुलिस मामले की जांच में जुटी। बदायूं के सहसवान में 2 दिन से लापता युवक का शव बरामद, युवक की गला रेतकर हत्या किए जाने की आशंका। गोंडा में एडीजी ने ट्रिपल मर्डर के आरोपी की इनाम राशि बढ़ाकर 1 लाख रुपए की, पुलिस ने आरोपी की बहन को गिरफ्तार किया। 6 दिसंबर को लेकर मथुरा में पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर, एसएसपी ने पुलिस बल के साथ पूरे शहर में फ्लैग मार्च निकाला और सभी से शांति बनाए रखने की अपील की। मेरठ में आतिशबाजी से मना करने पर बारातियों ने सिक्योरिटी गार्ड को जमकर पीटा, कैमरे में कैद सारी घटना। जौनपुर के बदलापुर कोतवाली क्षेत्र के दुगोली खुर्द मोड़ पर पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, मुठभेड़ में 3 बदमाशों के पैर में गोली लगी, सभी को हॉस्पिटल भेजा गया। कानपुर में युवक ने खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली, पुलिस ने शव पोस्टमार्टम के लिए भेजा। परिजनों ने काफी समय से डिप्रेशन में होने की बात कही। महाराजगंज की भारत नेपाल की सोनौली सीमा पर 2 दिनों से स्वास्थ्य विभाग की टीम तैनात, कोरोना के नए वेरिएंट के चलते सतर्कता बढ़ी। आगरा में सर्दी को लेकर परिवहन विभाग ने भी कमर कसी, रोडवेज ने बसों में फॉग लाइट, शीशे और अन्य व्यवस्थाएं की। फर्रुखाबाद में बिना रजिस्ट्रेशन सड़कों पर दौड़ रही गाड़ियां, 3000 वाहनों का 15 साल से नहीं हुआ री रजिस्ट्रेशन। फर्रुखाबाद में बिजली विभाग की बड़ी लापरवाही आई सामने, उपभोक्ता को गलत बिल भेजकर बिल सही करने का नाम पर जमकर वसूली की गई, उसके बाद भी बिल सही नहीं हुआ। सीएमओ ऑफिस और सभी ब्लॉक पर एनएचएम संविदा कर्मचारी संघ ने अपनी 7 सूत्रीय मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन धरना शुरू किया। किसानों की खाद की परेशानी को देखते हुए डीएम ने जांच कराई। जांच के बाद जरूरत से ज्यादा खाद ले जाने वाले 2 किसानों के खिलाफ डीएम ने मुकदमा दर्ज कराया। शामली में गन्ना किसानों का बकाया भुगतान नहीं करने पर 3 चीनी मिल के खिलाफ प्रशासन ने एफआईआर दर्ज कराई। तीनों चीनी मिल पर करीब 300 करोड़ रुपए का बकाया। हापुड़ के वजीलपुर गन्ना क्रय केंद्र पर गन्ना तौल न होने पर किसानों ने जमकर हंगामा काटा, केंद्र प्रभारी पर लापरवाही करने का आरोप। 84 दिनों से धरना कर रहे 81 गांव के किसानों का अनोखा प्रदर्शन देखने को मिला। नोएडा प्राधिकरण के बाहर महिलाएं चूल्हा चौका लेकर प्रदर्शन करती हुई नजर आईं।
महाराजगंज में एक मगरमच्छ आबादी के बीच पहुंचा। गांव में मगरमच्छ देखकर अफरा तफरी मच गई। वन विभाग की टीम ने मगरमच्छ को नदी में छोड़ा। जालौन में विकास भवन सभागार का बदला गया नाम, अब रानी लक्ष्मीबाई सभागार के नाम से जाना जाएगा विकास भवन सभागार। डीएम ने लोकार्पण किया। आजमगढ़ में किन्नरों के दो गुटों का विवाद एसएसपी ऑफिस पहुंच गया। एसएसपी से मिलकर किन्नरों ने दोनों गुटों के क्षेत्र के बंटवारे की मांग की। प्रधानमंत्री मोदी 4 दिसंबर को देहरादून आएंगे। परेड ग्राउंड में रैली का आयोजन होगा। करीब 1 लाख से ज्यादा लोगों की भीड़ जुटाने की संभावना। देहरादून में शहीद मेजर चित्रेश बिष्ट के घर पहुंचे सीएम धामी। सीएम ने शहीद के आंगन से मिट्टी लेकर सैन्य धाम को भेजी। पौड़ी में सीएम धामी का शक्ति प्रदर्शन, रोड शो निकालकर लोगों को अभिवादन किया, बीजेपी को वोट देने की अपील की। पौड़ी को सीएम धामी की सौगात, करोड़ों का विकास योजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास किया, महिला समूह को चेक बांटे। उत्तराखंड चुनाव की आम आदमी पार्टी ने तेज की तैयारी। दिल्ली सरकार के मंत्री राजेंद्र पाल देवभूमि में संगठन को मजबूत करने में जुटे। 3 दिसंबर तक कई जनसभाओं को संबोधित करेंगे। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर इंटरनेशनल विमानों पर रोक जारी। 15 दिसंबर से शुरू नहीं होंगी उड़ानें। ओमिक्रोन वेरिएंट को देखते हुए फैसला। किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों को मुआवजा देने से केंद्र सरकार का इनकार। कहा, आंदोलन में नहीं हुई किसी किसान की मौत, सरकार के पास कोई रिकॉर्ड नहीं। बॉर्डर पर बैठे किसान संगठनों के बीच फूट पड़ी। आपसी मतभेद को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक रद्द। अब 4 दिसंबर को मोर्चा की मीटिंग होगी। किसान आंदोलन में फूट की खबर के बीच राकेश टिकैत का बड़ा बयान। कहा, मांगे पूरी होने तक आंदोलन जारी रहेगा। राकेश टिकैत ने एमएसपी पर कानून के अलावा किसानों के मुकदमे वापस लेने की मांग की। कहा, शहीद किसानों के परिजनों को मुआवजा मिले। राकेश टिकैत की डिमांड लिस्ट में एक और मांग शामिल। कहा, किसानों के जब्त ट्रैक्टर के बदले नए ट्रैक्टर सरकार दे। किसानों के 150 ट्रैक्टर जब्त किए गए। आंदोलन पर किसान संगठनों में मतभेद साफ दिखाई दे रहा। किसान नेता दर्शन पाल ने राकेश टिकैत को नसीहत देते हुए कहा, जिम्मेदारी के साथ बयान देने की जरूरत। दर्शन पाल ने कहा, सरकार को भी कमेटी बनाने में पारदर्शी बनना होगा। केंद्र को भेजे जाने वाले 5 नामों पर बना रहे हैं सहमति। 4 दिसंबर तक नाम तय कर लिए जाएंगे। पंजाब चुनाव से पहले अकाली दल को बड़ा झटका। मनजिंदर सिंह सिरसा ने बीजेपी का दामन थामा। धर्मेंद्र प्रधान ने पार्टी की सदस्यता दिलाई। मोदी सरकार पर संयुक्त किसान मोर्चा का बयान। कहा, किसानों को बांटने की कोशिश बंद करें, सरकार को अपने विभाजनकारी एजेंडे को बंद करना चाहिए। राहुल गांधी ने चन्नी और सिद्धू को दिया मंत्र। पंजाब को लेकर 5 घंटे तक मैराथन मीटिंग चली। देश भर के स्कूलों के लिए बने एक कॉमन पाठ्यक्रम, शिक्षा मंत्रालय से जुड़ी संसद की स्थायी समिति ने सिफारिश की।
आज लोकसभा में 2 बजे होगी कोरोना पर चर्चा, नए वेरिएंट ओमिक्रोन पर स्वास्थ्य मंत्री बयान देंगे। 24 देशों में कोरोना के नए वेरिएंट की एंट्री, 30 से ज्यादा देशों ने ट्रैवल बैन से लेकर बॉर्डर तक सील किए। ओमिक्रोन खतरे के बीच एक्शन में योगी सरकार, यूपी में रेलवे बस स्टेशन पर आरटीपीसीआर जांच होगी। दुनिया भर के देश जहां ओमिक्रोन के डर से अपनी सरहदें बंद कर रहे हैं, वहीं दक्षिण प्रशांत में स्थित देश फिजी ने करीब 2 साल बाद अपने बॉर्डर खोल दिए। दक्षिण कोरिया में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 5123 नए मरीज मिले। हालात यह है कि अस्पताल में दबाव बढ़ता जा रहा। कैरेबियाई देश बारबाडोस नया गणतंत्र बन गया है। बारबाडोस पर अब ब्रिटेन की महारानी का शासन नहीं होगा। सेंट्रा मिशन बारबाडोस की पहली राष्ट्रपति बनी है। कोरोना का खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रोन अब दक्षिण अमेरिका देश ब्राजील तक पहुंच गया है। ब्राजील में ओमिक्रोन वेरिएंट के 2 मामले दर्ज किए गए। ऑटोमोबाइल कंपनियों ने नवंबर सेल्स के आंकड़े जारी किए हैं। चिप की कमी के बाद मारुति को ग्रोथ मिली। दूसरी सभी कंपनियों की मंथली सेल्स गिरी। जीएसटी कलेक्शन में फिर बड़ा रिकॉर्ड। नवंबर में हुआ 1.31 लाख करोड़ का जीएसटी कलेक्शन। अप्रैल 2021 के बाद ये दूसरी बार record collection. Punjab National Bank के ग्राहकों को झटका, पीएनबी ने घटाई बचत खाते की ब्याज दरें। 10 लाख से कम रकम वाले बचत खातों की जमा दरें घटाकर 2.80% सालाना किया। सरकारी बैंकों के प्रस्तावित निजीकरण का विरोध, United Forum of Bank Unions ने 16 दिसंबर से 2 दिन की हड़ताल का आह्वान किया। देश के निर्यात में इजाफा दिखा। नवंबर में 26.49% बढ़ा निर्यात। इंजीनियरिंग उत्पादों के निर्यात में 37% का इजाफा। टीम इंडिया का अफ्रीका दौरा जारी रखना चाहता है बीसीसीआई। सौरव गांगुली बोले, अभी हमारे पास विचार करने के लिए काफी समय, फिलहाल दौरा जारी है। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में बड़ा बदलाव, रविंद्र जडेजा बने दुनिया के नंबर 2 ऑलराउंडर। वहीं गेंदबाजी रैंकिंग में अश्विन दूसरे नंबर पर बरकरार। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में रोहित कोहली अपने स्थानों पर बरकरार। तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह एक पायदान गिरकर 10वें स्थान पर पहुंचे। केएल राहुल के पंजाब किंग्स छोड़ने को लेकर नेस वादिया ने नाराजगी जाहिर की, कहा हमने केएल राहुल को पूरी आजादी दी थी। पंजाब किंग्स को एक और झटका, केएल राहुल के बाद अब असिस्टेंट कोच एंडी फ्लावर ने भी इस्तीफा दिया। किसी नई टीम के साथ जुड़ सकते हैं एंडी। शहनाज गिल अमृतसर के एक अनाथ आश्रम पहुंचे, जहां शहनाज ने बच्चों और बुजुर्गों के साथ काफी समय भी बिताया। वहीं अनाथालय के लोग भी शहनाज गिल पर जमकर प्यार लौटाते हुए नजर आए। सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 की शूटिंग शुरू हो गई है। अमीषा पटेल ने फिल्म के मुहूर्त की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की है। कटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी में फोन बैन होने की खबर पर एक्टर गजराज राव का रिएक्शन सामने आया, जिसमें उन्होंने शादी में फोन बैन होने पर ऐतराज जाहिर किया। सुपरस्टार प्रभास और पूजा हेगड़े की आने वाली फिल्म राधे श्याम का रोमांटिक सॉन्ग आशिकी सामने आया है। दोनों की केमिस्ट्री फैंस को खूब पसंद आ रही है।